फाइनली दोस्तों, Bihar DElEd admission counselling 2021 को लेकर प्रथम चयन सूची जारी किया जा रहा है, जहां सभी गवर्नमेंट कॉलेज का कैटेगरी वाइज कट ऑफ आप एनालाइज करेंगे तो आप भी चौंक जाएंगे। वीडियो के साथ आप सभी लास्ट तक बने रहिएगा। इस वीडियो में हम आपको फाइनल कट ऑफ के संबंध में जानकारी देने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप सभी को सारण डिस्ट्रिक्ट के सोनपुर डाइट का एनालाइज करके दिखाएंगे कितना कट ऑफ इसका फाइनल रूप से रहा है। इसके लिए आप Kosi study dot com website पर आएंगे और final merit list download link पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, जैसे कि यहाँ से हम सारण को सेलेक्ट कर लेते हैं और इसी सारण के अंतर्गत यहाँ पर देखेंगे सोनपुर आता है, तो इसका फाइनल मेरिट लिस्ट और सिलेक्शन मेरिट लिस्ट भी जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर डाइट में 200 सीट है और यहाँ पर पीटीसी में 100 सीट है, तो टोटल यहाँ पर 300 सीट हो जाएगा। तो 150 साइंस में और 150 उर्दू और आर्ट्स में। तो चलिए हम यहाँ से साइंस वाले पीडीएफ को डाउनलोड कर लेते हैं सोनपुर डाइट का। डाउनलोड होने के बाद आप सभी यहाँ पर देख सकेंगे first selection merit list science वाला है सोनपुर डाइट का। अब यहाँ पर 100 सीटों के विरुद्ध सिलेक्शन लिस्ट तैयार किया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर समझ लेते हैं कि इस लिस्ट में क्या सब दिया गया है। तो आप सभी देखेंगे सबसे पहले तो सीरियल नंबर है, उसके बाद किस कैटेगरी से स्टूडेंट को सीट अलॉट हुआ है, इसके बाद नाम डिटेल्स और चीज़ें दिया गया है और स्टूडेंट किस कैटेगरी से है और इन्होंने आवेदन किस कैटेगरी से किया है वो चीज़ें यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो विजुअल में है, जो दिव्यांग कैंडिडेट है उनका यस नो यस नो करके है। इसके बाद आप देखेंगे तो फाइनल मेधा सूची जो एवरेज परसेंटेज मार्क्स है वो चीज़ें यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर तो सभी हैंडीकैप ही है, इसको छोड़ देते हैं। अब यहाँ पर सबसे ऊपर में आप देखेंगे जो नन है, मतलब जो दिव्यांग नहीं है, और यहाँ पर बीसी कैंडिडेट है और बीसी कैंडिडेट ये फीमेल कैंडिडेट है और इसको देख लेते हैं किस कैटेगरी से सीट अलॉट हुआ है। तो आप देखेंगे बीसीएफ यानी कि बीसी कैटेगरी फीमेल से इसको सीट मिला है। अब यहाँ पर इसका एवरेज परसेंटेज मार्क्स देखेंगे तो 80.60 रहा है, मतलब कि फीमेल कैंडिडेट का 80.60 रहा है। इसी के साथ आप सभी देखेंगे एक ऊपर में कैंडिडेट है जिसका 85.10 बनता है और इसका कैटेगरी अगर देखना चाहें तो ये जो है जनरल कैटेगरी के हैं और ये जो है ईडब्ल्यूएस से आवेदन किए हैं, ईडब्ल्यूएस टाइप में यस किया हुआ है, आप सभी देख सकते हैं। और इनको जो सीट अलॉट हुआ है मेल कैंडिडेट है, वो जनरल कैटेगरी से सीट अलॉट हुआ है, तो इनको जाति लगाने का कोई झंझट ही नहीं रहा, या फिर कहे तो ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब इसको ईडब्ल्यूएस से अगर सीट अलॉट हुआ है तो इसका मेल में कट ऑफ देखेंगे तो 85.10 रहा है।
और आगे आएंगे तो यहाँ पर आप सभी देखेंगे 87 नंबर में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से मेल कैंडिडेट है और यहाँ पर इसका कट ऑफ देखें तो 81.13 रहा है। तो ये जो है जनरल से है, लेकिन इन्होंने ईडब्ल्यूएस में यस टाइप किए हुए हैं, तो इसको ईडब्ल्यूएस से ही सीट अलॉट हुआ है। इसी तरीके से अगर आप और भी देखना चाहें तो मे फीमेल कैंडिडेट है, इसका तो आप देख ही लिए कि इसका कैटेगरी में कितना कट ऑफ रहा है, 81.40 रहा है और इसको जो सीट अलॉट हुआ है यूआरएफ से अलॉट हुआ है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए किस कैटेगरी से कौन सा स्टूडेंट है और कितना इसका कट ऑफ रहा है। हम एनालाइज करके इसको लिस्ट कर लिए हैं, हम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों डाइट सोनपुर का साइंस वाला फर्स्ट सिलेक्शन मेरिट लिस्ट जारी होने के बाद कैटेगरी वाइज कितना कट ऑफ रहा है मेल और फीमेल का, उसको हम नोट करके रखे हैं। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं जनरल कैटेगरी से 85.1 रहा है मेल कैंडिडेट का और 81.4 रहा है फीमेल कैंडिडेट का। इसी तरीके से बीसी कैंडिडेट का 82.6 रहा है मेल कैंडिडेट का और 80% रहा है फीमेल कैंडिडेट का कट ऑफ। इसके बाद ईबीसी में 18% सीट आरक्षित है और यहाँ पर देखेंगे 79.7 मेल कैंडिडेट का कट ऑफ रहा है और वहीं फीमेल की बात करें तो 77.1 रहा है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 80% मेल के लिए रहा है और फीमेल के लिए 77 रहा है। इसी तरीके से एससी की अगर बात करें तो 74 74 जो है मेल कैंडिडेट के लिए औसत प्रतिशत रहा है और 71% रहा है फीमेल कैंडिडेट के लिए। इसी तरीके से एसटी के लिए 78 से 76 के आसपास रहा है। तो ये जो है एडजेक्ट है, ठीक ना, जो फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट साइंस वाला सोनपुर डाइट का अभी अभी जारी किया गया है उसी के अनुसार से यहाँ पर नोट किए हैं। आप सभी को पता है कि डाइट सोनपुर में 200 सीट है, तो 100 सीटों के विरुद्ध यहाँ पर सिलेक्शन लिस्ट तैयार किया गया है। उसमें अगर इतना कट ऑफ जा सकता है तो आप सोच सकते हैं जहाँ पर 150 सीट है, जहाँ पर मात्र एक ही कॉलेज है, वहाँ का कट ऑफ इससे भी ज़्यादा जा सकता है। तो यहाँ पर जो है सेकेंड लिस्ट में और भी स्टूडेंट को जगह मिल सकता है, क्योंकि जो स्टूडेंट टॉप में है, कुछ ऐसा स्टूडेंट है जो दोनों जगह फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट में आ चुके हैं, तो वो स्टूडेंट बाहर निकलेंगे तो सेकंड लिस्ट में या सेकंड सिलेक्शन लिस्ट में नीचे के अभ्यर्थी को मौका मिलेगा। तो इस तरीके से जो है इतना कट ऑफ रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों आगे जो भी अपडेट आती है हम आप सभी को अपडेट करते रहेंगे। और जिस भी कॉलेज का फाइनल मेरिट लिस्ट या सिलेक्शन मेरिट लिस्ट अभी तक अपडेट नहीं हुआ है, आप सभी इंतज़ार कीजिए, 9 अक्टूबर तक में अपडेट हो जाएगा और सिलेक्शन मेरिट लिस्ट 9 अक्टूबर के बाद सभी कॉलेज का अपडेट होगा। तो आप सभी को यहाँ पर आना है और अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पर हम गया का अगर चेक करना चाहते हैं तो गया वाले लिंक पर क्लिक करेंगे और देखेंगे गया का जो लिस्ट है वो आ चुका है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आपको यहाँ से मिल जाएगा या फिर आप यहाँ से भी डायरेक्ट चेक कर सकते हैं। तो फाइनल मेरिट लिस्ट आ चुका है और सिलेक्शन मेरिट लिस्ट इसका अभी तक नहीं आया है। तो इस तरीके से आप सभी यहाँ से चेक कर सकते हैं और आप सभी अपने डिस्ट्रिक्ट के कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते रहिए, वहीं से आप सभी को टाइम टू टाइम अपडेट जानकारी मिलती रहेगी। तो मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।